ओ भाई साहब, अब तो गाइज लग रहा है कि रेड चिलीज वालों को, शाहरुख खान को, इवन राजकुमार को सोचना होगा। और क्या गाइज यहाँ पे अब ये लोग अपनी मूवी को पोस्टपोन करेंगे? क्योंकि गाइज ये रिपोर्ट अच्छी नहीं है dunki के लिए। हेलो गाइज, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका Dunki Vs Salaar के एक और जबरदस्त से एपिसोड में। देखो भाई साहब, ये बात एक बार फिर से रिपीट करना पड़ रहा है क्योंकि गाइज ये बात मेरी सच साबित हो गया है। क्योंकि भाई मैंने ये बात आपको उसी दिन कहा था जब ये बस सिर्फ रूमर्स आ रहे थे कि salaar पोस्टपोन जो हुई है अब ये सीधे तौर पे आएगी 22 तारीख को, वो भी कौन से महीने में, 22 दिसंबर। लोगों का दिमाग घूमा और बोला कि यार ये तो खुदकुशी जैसा काम होगा, यानी यहाँ पे Dunki भाई साहब Dunki के साथ salaar को क्लैश करने की प्लानिंग चल रही है यहाँ पे होम वाले फिल्म्स की। ये अब कोई क्लैश नहीं, ये ईगो का क्लैश दोस्तों मालूम चल रहा है, क्योंकि जवान का जब ट्रेलर आया था उसके अगले दिन salaar का ट्रेलर आने वाला आने वाला था, लेकिन गाइज ऐसा क्या हुआ उसके बाद अचानक ही पोस्टपोन दोस्तों मूवी को कर दिया गया और लोगों ने कहा कि salaar, प्रभास, यहाँ पे प्रशांत नील, होम वाले फिल्म लड़ चुके हैं जवान से। तो उसके बाद दोस्तों शायद ये उनका एक प्लान है, ईगो क्लैश है गाइज यहाँ पे ऐसा कह सकते हैं। लेकिन मैंने ये भी कहा था कि भाई ये लोग बहुत गंदा हो जाएगा, मतलब ये जो कर रहे हो ये बहुत गंदा रूप ले लेगा, यानी कि बहुत वर्स गाइज ये एक फैसला है जो कि गाइज यहाँ पे फैन वॉर करेगा। इवन गाइज ऐसा भी हो सकता है कि कई जगह लड़ाई और दंगे भी हो, दंगे तो ज़्यादा हो गया, लड़ाई हो, वो अलग बात है कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में ही दोस्तों होगा। तो हो चुका है, हम लोग देख रहे हैं कि गाइस दिन प्रतिदिन किस तरीके से ट्वीट हो रहा है। पहले गाइस हैशटैग लॉटरी स्टार चलाया जा रहा है, फिर हैशटैग Dunki शाहरुख खान के लिए, फिर गाइस हमने देखा कि कल तो हद ही हो गई भाई। यहाँ पे बताया जा रहा है कि salaar एक रीमेक मूवी है और जो एक उग्रम नाम की मूवी है उसको हर एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से उसके हिंदी वर्जन को उखाड़ फेंक दिया गया, हटा दिया गया। और इसके बाद से तो शक हो गया कि भाई वो मूवी ज़रूर गाइस रीमेक ही होगी salaar की। बाकी इसके अलावा भाई यहाँ पे प्रभास के फ़ैन भी पीछे नहीं रहे, उन्होंने भी गाइज यहाँ पे एक मूवी है सी आई ए, मेरे ख्याल से ऐसे कुछ करके नाम है, दुलकर सलमान की, साउथ की, मलयालम की, उसको बताया जा रहा है कि वो Dunki से इंस्पायर्ड है, वो मूवी Dunki के तरीके की मूवी है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये सब चीज़ चल रहा है और गाली गलौज बहुत कुछ गाइज हो रहा है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म खोलोगे तो दिमाग ख़राब हो जाएगा। शाहरुख खान के फैंस और प्रभास के फैंस अब ये गाइज मतलब देखना चाहते हैं कि आखिर हकीकत में कौन है असली ग्लोबल सुपरस्टार। देखो भाई यहाँ पे बच्चा, बूढ़ा और जवान सबको पता है कि गाइज शाहरुख खान का नाम बाहर विदेशों में क्या है, मतलब किस खेत की मूली है गाइज शाहरुख खान। यहाँ पे अगर आप लोग कहीं विदेश में जाते हो गाइज, शाहरुख खान के नाम से भारत को दोस्तों जाना जाता है। अगर हम लोग ऐसा कहें तो गलत नहीं होगा। बहुत से ऐसे कंट्रीज़ हैं जो कि गाइज शाहरुख खान को जानती है, वहाँ के जो आम लोग हैं। तो गाइज देखो यहाँ पे तो ये ईगो की बात हो जाएगी कि कौन है बिगेस्ट ग्लोबली स्टार। लेकिन फिर भी दोस्तों देखो salaar, माफ़ करना, प्रभास के भी फ़ैन कम नहीं है भाई विदेशों में। लेकिन गाइस सबसे बड़ा सवाल ये है कि विदेशों में आपके फ़ैन बहुत हैं, ठीक है, लेकिन गाइस यहाँ पे क्या हकीकत में ज़्यादा स्क्रीन आप लेके ज़्यादा लोकेशन में रिलीज़ करके आप बन सकते हो सुपरस्टार, या फिर कम स्क्रीन के बावजूद भी यहाँ पे लोग आपकी मूवी में ज़्यादा ऑक्यूपेंसी लेके आए तो वो कहलाएगा स्टार। क्योंकि गाइस देखो हम लोगों ने देखा कि ट्रिपल आर ग्यारह सौ बारह सौ लोकेशन में यूएसए कनाडा में रिलीज़ हुआ, लेकिन फिर भी कलेक्शन तो भाई साहब पठान जवान से कम ही है ना उसका। और 700-800 लोकेशन में दोस्तों रिलीज़ हुआ था कौन सी मूवी, आपकी पठान और जवान, फिर भी दोस्तों कलेक्शन आप लोग जाके देख सकते हो। और गाइज अब यही होता हुआ दिखाई दे रहा है इंडिया में, क्योंकि मैं कुछ रिपोर्ट्स दोस्तों देख रहा हूँ। दोस्तों मैं यहाँ पे कुछ रिपोर्ट्स देख रहा हूँ, क्योंकि अभी यहाँ पे जो थिएटर्स डिस्ट्रीब्यूशन है गाइज उसके कुछ रिजल्ट यहाँ पे कुछ पेजेस शेयर कर रहे हैं। इसको बाद जिसको देखने के बाद भाई साहब मुझे भी डर लग रहा है कि ये अब एक को पोस्टपोन करो भाई, किसी को भी पोस्टपोन करो, कोई बात नहीं भाई साहब। यहाँ dunki भी अगर पोस्टपोन हो जाती है तो ऐसा कोई बुरा नहीं है गाइस, क्योंकि शाहरुख खान ऑलरेडी दोस्तों कर चुके हैं जो उनको करना था। अभी इतने सारे स्टार हैं, आप लोग तेल लगा लो, आप लोग कितने भी जोर जोड़ों के बल लगा लो, आप लोग एक साल के अंदर दो हज़ार करोड़ घंटा नहीं दे सकते। नहीं है किसी के दोस्तों बस की एक साल में दो बार हज़ार करोड़ पार नहीं है भाई किसी के दम। तो गाइज यहाँ पे बताया जा रहा है कि salaar चार नॉर्थ जो गाइज थिएटर डिस्ट्रीब्यूशन है यहाँ पे salaar 40% स्क्रीन लेगी और dunki बताया जा रहा है कि 50% स्क्रीन लेगी। हाँ भाई नॉर्थ में तो ज़्यादा है, लेकिन गाइज यहाँ पे एक्वामैन 10% स्क्रीन लेगी, यानी कि 50-50 का हो गया एक्वामैन और salaar मिला के 40%। दोस्तों यहाँ पे लोग सोच रहे थे कि 25% लेगी salaar, लेकिन ऑलमोस्ट दोस्तों बराबर। बाकी साउथ की बात की जाए तो वहाँ पे क्या ही कमाएगी दोस्तों dunki, लेकिन फिर भी 20% यहाँ पे बताया जा रहा है और salaar का 70%, एक्वामैन 10%। ओवरसीज की मार्केट के दोस्तों यहाँ पे जो शोज, स्क्रीन और थिएटर डिस्ट्रीब्यूशन देखने के बाद दिमाग घुमा, क्योंकि गाइज salaar 30% थिएटर्स में लगेगी और dunki 20%, एक्वामैन 50%। सबको पता है एक्वामैन वहाँ की मूवी है, तो कहीं ना कहीं दोस्तों कुछ इस तरीके से थिएटर डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं। तो जिसको देखने के बाद यहाँ पे शाहरुख खान के फैंस का कहना है, शाहरुख खान के फैंस क्या कहेंगे, शाहरुख खान के फैंस तो कहेंगे कि आ देखे जरा इसमें कितना है दम, क्योंकि दोस्तों देखो लास्ट टाइम होमबाले फिल्म ने दोस्तों रेड चिलीज से पंगा लिया था और के जी एफ चैप्टर वन और जो जीरो मूवी है उसको भिड़ाया था। तो गाइस देखो रिजल्ट क्या आया था। हालांकि कलेक्शन दोस्तों अगर हम लोग देखें तो ज़्यादा जीरो की थे, लेकिन गाइस वो जो मूवी थी उसने हिंदी डब में ही अच्छे कलेक्शन कर लिए थे। जी हाँ गाइस, हिंदी डब में ही। बाकी ऑल लैंग्वेज कलेक्शन तो केजीएफ का ही ज़्यादा था, लेकिन जीत गाइस केजीएफ की मानी गई थी। एक ऐसा स्टार जिसको नॉर्थ में कोई जानता नहीं है, वो सबका चहीता हो जाता है शाहरुख खान के सामने। तो गाइस यहाँ पे लगता है कि रेड चिलीज़ वाला, माफ़ करना, ये होम वाले फिल्म है गाइस, वही इतिहास शायद दोहराना चाहते हैं और सोचते हैं कि एक बार फिर से वो काम हो जाएगा। तो गाइज़ यही सब चीज़ देखने के बाद एक बड़ा गाइज़ ट्विटर हैंडल है, उनका कहना है कि गाइज़ ये सब जो डर्टी गाइज़ जो हो रहा है, डर्टी ये जो फेस आ गया, इसमें जो फैंस है वो इतने बुरी तरीके से गाइस एक दूसरे के स्टार को ट्रोल कर रहे हैं। मे भी दोस्तों हो सकता है कि कोई एक मूवी पोस्टपोन हो जाए। देखो जिस तरीके से गाइज यहाँ पे दोनों ही मूवी को बज़ मिला है इस क्लैश से, हो सकता है कि दोस्तों आगे आने वाले समय पे मूवियाँ पोस्टपोन हो। अभी वो कौन सी मूवी पोस्टपोन होगी देखना काफ़ी दिलचस्प होगा। हालांकि अगर आप लोग सोच रहे हो कि salaar होगी तो देखो भाई, कोई मूवी को एक बार पोस्टपोन करना और फिर दूसरी बार पोस्टपोन करना, बस ख़त्म, गया खल्लास। और गाइज देखो इस साल इस मूवी को रिलीज़ करना भी ज़रूरी है, क्योंकि फिर अगले साल से ये लोग केजीएफ की शूटिंग शुरू करेंगे और शायद 25 में दोस्तों केजीएफ 3 भी आएगा। तो कहीं ना कहीं ये लोग सोच रहे हैं कि इस महीने इसको रिलीज़ करके ख़त्म करें। तो गाइज़ यहाँ पे क्या dunki पोस्टपोन होगी, ये मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, क्योंकि गाइज शाहरुख खान ने तो डंके के चोट में कहा गुदवा लूँ क्या, 22 तारीख को ही आएंगे, हम नहीं जाएंगे कहीं। तो गाइज़ यहाँ पे जिस तरीके से शो काउंट्स हैं, आपको क्या लगता है कि यहाँ पे किसको पोस्टपोन होना चाहिए? क्या यहाँ पे dunki के मेकर्स को थोड़ा सा गाइज कह सकते हैं कि यहाँ पे दिमाग का इस्तेमाल करना चाहिए और बिजनेस के प्रॉस्पेक्टर से अपनी मूवी को पोस्टपोन करना चाहिए? ये मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। मुझे लग रहा है कि देखो भाई यहाँ पे कोई भी मूवी दोस्तों एक भी कदम पीछे नहीं करेगी, ना एक कदम आगे करेगी। यहाँ पे ये जो साल है शाहरुख खान का साल है, बहुत गोल्डन दोस्तों ईयर है, ऐसे साल बहुत कम ही होते हैं। तो गाइज मुझे लग रहा है कि शाहरुख खान यहाँ पे इतने अच्छे साल को छोड़ेंगे नहीं और अपनी मूवी को गाइज इसी साल रिलीज़ करेंगे। और इससे पता भी चल जाएगा, आज देखिए ज़रा किसमें कितना है दम, कौन है भाई साहब ग्लोबली सुपरस्टार। यहाँ पे जो गाइज डिस्कशन है, यहाँ पे जो डिबेट है, उसका भी दी एंड हो जाएगा। तो आपका क्या है इसमें सोचना, ये जो गाइज हो रहा है, ये जो गाइज शोज काउंट है dunki का, बताओ यार नॉर्थ इंडिया में दोस्तों मतलब बराबर salaar के, क्या कहना है बताओ। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।